नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। आज सवाल विपक्षी एकता पर सुलगाएंगे। विपक्ष में किस तरह घमासान मचा हुआ है वो बताएंगे। विपक्षी एकता का ढोल पीटने वाले गठबंधन INDIA में शामिल सभी पार्टियों के बीच मचा घमासान शांत होने का नाम नहीं ले रहा है और अब यही तनातनी विपक्ष की अगली बैठक पर हावी होती नजर आ रही है। बड़ी मुश्किल से हुई विपक्ष की दो बैठकों के बाद अब तीसरी बैठक से पहले फिर से विपक्ष में बवाल शुरू हो गया है, जिसकी वजह से अब तीसरी बैठक का समय फिर बदल गया है। पहले ये बैठक मुंबई में 25 से 26 अगस्त को होने वाली थी, अब इसका समय बदलकर सितंबर कर दिया गया है। ऐसे में विपक्षी दलों की मीटिंग का अचानक समय बदलने पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। विपक्ष में क्यों मचा है घमासान? क्यों बदली INDIA की बैठक की तारीख? विपक्ष की तीसरी बैठक में क्या होगा? क्या बैठक से पहले टूट जाएगी विपक्षी एकता? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि जो विपक्षी दल अब तक एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने की कस्में खा रहे थे, वही आपस में भिड़ गए हैं। मोदी का विरोध करने के चक्कर में मोदी विरोधी एक दूसरे पर भड़कने लगे हैं और इसी बीच विपक्षी गठबंधन INDIA की तीसरी बैठक का भी समय बदल दिया गया है, जिसने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। विपक्ष की अगली बैठक पहले 25 से 26 अगस्त को मुंबई में होने वाली थी, लेकिन अब यही बैठक मुंबई में ही सितंबर के महीने में होगी। लेकिन सवाल है कि आखिर समय क्यों बदला गया है? दरअसल जानकारी के मुताबिक विपक्षी दलों की पहले की निर्धारित तारीख पर कुछ नेताओं ने अपने व्यस्त कार्यक्रमों का हला-, हवाला दिया है और बैठक में शामिल होने से असमर्थता जताई है। बताया गया है कि बैठक में कई नेता ऐसे हैं जो अगस्त की तारीख पर बैठक में शामिल नहीं हो पाएंगे। कहा जा रहा है कि एनसीपी प्रमुख शरद पवार अगस्त के मध्य से महाराष्ट्र के दौरे पर निकलेंगे। शरद पवार उन नेताओं में से हैं जो अगले महीने अनुपलब्ध रहेंगे। हालांकि ये कारण तो विपक्ष की ओर से बताया गया है, लेकिन सवाल है कि बार-बार विपक्ष की बैठकों का समय क्यों बदल दिया जाता है और हर बार बैठक का समय बदलने के पीछे यही सेम कारण दिया जाता है कि कुछ नेता इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे। क्या जब बैठक का समय तय किया जा रहा होता है तब सबसे बातचीत नहीं की जाती, या congress पार्टी अपनी ही मर्जी से सब डिसाइड कर लेती है, जिसकी वजह से बाद में ये बातें सामने आने के बाद तारीखों में बदलाव किया जाता है?
दरअसल माना यह जा रहा है कि तारीख बदलने के पीछे का जो कारण है, वो महज विपक्ष में मचे बवाल पर पर्दा डालने के लिए ऐसा किया जा रहा है, क्योंकि पटना और बेंगलुरु की बैठक में विपक्षी दलों ने एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने की कस्में तो खा ली, लेकिन इन्हीं विपक्षी दलों की विचारधारा का कोई मेल नहीं बैठ पा रहा है। सबका एजेंडा तो एक है, 2024 में मोदी को हराना, लेकिन इसके लिए सबके विचार बेहद अलग हैं। congress के सहयोगी दलों से अलग आम आदमी पार्टी, tmc, जेडीयू, आरजेडी ये ऐसी पार्टियाँ हैं जिनके लिए केवल गठबंधन बनना ही काफी नहीं है, क्यों congress की ही तरह इन दलों के प्रमुख भी गठबंधन INDIA के जरिए 2024 में प्रधानमंत्री बनने का सपना संजोए बैठे थे। ऐसे में जिस वक्त बेंगलुरु में विपक्ष की दूसरी बैठक हुई तो उसमें congress की ओर से साफ कर दिया गया था कि वो पीएम पद की दावेदारी नहीं ठोकेगी। अब भला congress के लिए ये मुमकिन होता भी कैसे, क्योंकि Rahul Gandhi को तो मोदी सर ने मानहानि मामले में दो साल की सजा हो गई है और इतने हाथ पैर मारने के बाद भी राहुल की सजा पर रोक नहीं लग सकी। और अब तो congress को 2024 के चुनाव से पहले राहुल की सजा पर रोक लगने की कोई उम्मीद भी नहीं दिख रही है। राहुल के अलावा congress के पास कोई ऐसा चेहरा नहीं है जिसे congress pm modi के दावेदार के रूप में प्रोजेक्ट कर सके। ऐसे में congress पार्टी ने इस मसले से अपना नाम पीछे लेना ही मुनासिब समझा, लेकिन congress पीछे हटी तो जो बाकी दल प्रधानमंत्री बनने का सपना संजोए बैठे थे वो पूरा करने का उनका रास्ता साफ हो गया। और सबसे पहले tmc ने प्रधानमंत्री के दावेदार के रूप में mamata banerjee का नाम आगे किया, फिर जेडीयू ने nitish kumar के नाम पर पीएम पद के लिए दावेदारी ठोक दी। हालाँकि अभी तो शुरुआत है, धीरे-धीरे अरविंद केजरीवाल और एमके स्टालिन जैसे नेता भी अपने दावेदारी ठोक देंगे। हालाँकि पीएम पद के उम्मीदवार को लेकर विपक्षी दलों में घमासान शुरू हो चुका है। ऐसे ही ये तो एक कारण है, जैसे जैसे समय निकलता जा रहा है वैसे वैसे विपक्षी गठबंधन में हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं। फिलहाल विपक्ष मानसून सत्र में केंद्र सरकार को घेरने के लिए मणिपुर के मुद्दे पर हर रोज हंगामा कर रहा है। विपक्ष की मांग है कि मणिपुर पर pm modi संसद के अंदर बयान दे। हालाँकि विपक्ष की मांग को मानते हुए गृह मंत्री अमित शाह इस मामले में चर्चा के लिए तैयार हो गए हैं, लेकिन विपक्ष कोई ना कोई नई मांग कर बहाने लगा के चर्चा से भाग रहा है, क्योंकि विपक्ष को ये बात पता है कि अगर उनकी मांगे मान ली गई तो चर्चा हो जाएगी, समाधान निकल जाएगा और फिर विपक्षी दलों के पास pm modi को घेरने के लिए कोई नया मुद्दा नहीं बचेगा।
इसीलिए विपक्षी दल मणिपुर पर चर्चा की मांग भी कर रहे हैं और चर्चा से बचने के लिए बहानेबाजी भी करने में लगे हैं। इसी के मद्देनजर 16 विपक्षी दलों के 21 सांसद मणिपुर के दौरे के लिए गए, जहां उन्होंने स्थिति का जायजा लिया, लोगों से बातचीत की, जमीनी स्तर पर जाकर लोगों की परेशानियों को जाना। ये विपक्षी दल केवल अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए मणिपुर के दौरे पर निकल गए, क्योंकि अगर वाकई इन्हें मणिपुर के लोगों से इतनी हमदर्दी होती तो ये ढाई महीने पहले जब मणिपुर में हालात बिगड़ने लगे थे तभी जाग जाते। लेकिन अब pm modi को घेरना है, इसीलिए मणिपुर का दौरा किया गया। लेकिन मोदी को घेरने के चक्कर में ये मोदी विरोधी आपस में भिड़ गए और मणिपुर के मुद्दे पर विपक्षी एकता में फूट पड़ गई, क्योंकि विपक्षी गठबंधन में तो 26 दल शामिल हैं, लेकिन मणिपुर केवल 16 ही दल पहुंचे, बाकी के 10 दल कहां गए? Sonia Gandhi ने छोटे-छोटे दलों को साथ जोड़कर गठबंधन में दलों की संख्या को तो बढ़ा दिया, लेकिन अब उन्हें साथ लेकर चलने के समय किनारा कर दिया गया। ऐसे ही अविश्वास प्रस्ताव पर विपक्षी दल आपस में भिड़ गए। मोदी सरकार को गिराने के लिए विपक्ष की ओर से नया पैतरा आजमाया गया। अपनी फजीहत करवाने के लिए विपक्ष की ओर से congress ने सदन में अविश्वास प्रस्ताव के लिए नोटिस दे दिया, जिस पर चर्चा के लिए अगले हफ्ते का समय दिया गया है। विपक्ष का मानना है कि इस प्रस्ताव के जरिए वो pm modi को मणिपुर पर बयान देने के लिए मजबूर कर सकता है। लेकिन पहली बात तो कि विपक्ष इस प्रस्ताव पर मुंह की खाने वाला है, क्योंकि ये दूसरी बार मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। इससे पहले 2018 में भी अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, जिसे प्रचंड बहुमत के साथ bjp ने पास किया था। और अब भी नंबर गेम के मामले में bjp ही आगे है, जिससे आसानी से मोदी सरकार इस प्रस्ताव को पारित होने से रोक लेगी और विपक्ष को मुंह की खानी पड़ेगी। लेकिन यह अविश्वास प्रस्ताव पर नोटिस विपक्ष की ओर से congress ने सौंपा है, जिसे लेकर विपक्षी दलों में अनबन शुरू हो गई है। congress के अकेले ये काम करने पर बाकी विपक्षी दल congress पार्टी पर भड़क गए और congress के अकेले नोटिस दे आने पर नाराजगी जताई। congress ने सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर यह नोटिस स्पीकर को सौंपा, जबकि 10 बजे विपक्षी दलों की बैठक खड़गे के चैम्बर में होनी थी। फिर भी congress ने 40 मिनट पहले चालाकी से नोटिस अकेले ही सौंप दिया, क्योंकि congress का एकमात्र मकसद है कि वो इस पूरे विपक्षी गठबंधन का नेतृत्व करे। हालांकि इस पर काफी बवाल मचा। ऐसे में खड़गे को इस बात को संभालने के लिए माफी भी मांगनी पड़ी।
मणिपुर का मसला हो, अविश्वास प्रस्ताव हो या फिर प्रदर्शन का मुद्दा हो, हर मामले में विपक्षी दल आपस में ही लड़ते दिखाई पड़ रहे हैं, जिसकी वजह से इस बवाल को शांत करवाने के लिए बार-बार तारीखों को बदला जाता है। वहीं ऐसा पहली बार होगा जब विपक्षी दलों की बैठक ऐसे किसी राज्य में होने जा रही है जहां इनमें से कोई भी पार्टी सत्ता में नहीं है। विपक्षी दलों की पहली बैठक 23 जून को बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और उनकी पार्टी जनता दल यूनाइटेड की ओर से पटना में आयोजित की गई थी। दूसरी बैठक 17 से 18 जुलाई को बेंगलुरु में आयोजित की गई थी और इसकी मेजबानी कर्नाटक में सत्तारूढ़ congress ने की थी। लेकिन अब जो बैठक मुंबई में होने वाली है उसमें इस राज्य में इन दलों में से किसी की भी सरकार नहीं है। हालांकि मुंबई की बैठक इस मायने में भी महत्वपूर्ण होगी कि इस बैठक में गठबंधन INDIA के संयोजक के नाम पर फैसला हो सकता है और समन्वय समिति का भी गठन हो सकता है। इसके साथ ही इसी बैठक में 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए सीटों के तालमेल के संदर्भ में भी कोई रूपरेखा तैयार की जा सकती है। और आपको बता दूं कि सीटों के तालमेल को लेकर भी विपक्ष में बड़ा बवाल मचा हुआ है। हालांकि विपक्ष के 26 दलों ने अगले लोकसभा चुनाव के लिए अपनी चुनावी बिसात बिछाने का आगाज करते हुए 18 जुलाई को Indian National Developmental Inclusive Alliance यानी INDIA नाम से एक नए गठबंधन की घोषणा की थी। बेंगलुरु की बैठक में nitish kumar भी नाराज हो गए थे। नीतीश चाहते थे कि गठबंधन का संयोजक उन्हें बनाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसके बाद उनका मुंह बन गया और तब से ही नीतीश को भवन में घुसे हुए हैं। अब कयास तो ये भी लगाए जा रहे हैं कि nitish kumar इस बैठक में शामिल होंगे या नहीं, उसका भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। बहरहाल हर तरफ से विपक्षी एकता में दरार पड़ती चली जा रही है। गठबंधन का नाम INDIA रखकर विपक्ष को लग रहा है कि वो 2024 का चुनाव जीत लेगा, लेकिन एकता की वकालत करके ये दल एक दूसरे के साथ ही भिड़ रहे हैं, जिससे माना यही जा रहा है कि मुंबई में होने वाली बैठक से पहले ही ये एकता टूट जाएगी और विपक्ष पूरी तरह से बिखर जाएगा। सुलगता सवाल में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।